Hello students, welcome to NumberX. इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करेंगे Exercise 17B, जो class eight maths R S Aggarwal की बुक से लिया गया है। क्वेश्चन है, construct a parallelogram P Q R S in which Q R is equal to six centimetre, P Q is equal to four centimetre and measure of angle P Q R is equal to sixty degrees. कोई भी कंस्ट्रक्शन करने से पहले सबसे पहले आप रफ स्केच ड्रॉ कर लीजिए। यहाँ पर मैंने ड्रॉ कर लिया है पी क्यू आर एस एक Parallelogram है। पी क्यू की लेंथ फोर सेंटीमीटर है, क्यू आर की लेंथ है सिक्स सेंटीमीटर और यहाँ पे measure of angle P Q R है सिक्सटी डिग्री। पी क्यू के सामने का साइड है एस आर, इसकी भी लेंथ फोर सेंटीमीटर होगी और एस पी आर क्यू के सामने की साइड है इसलिए इसकी भी लेंथ सिक्स सेंटीमीटर होगी। तो सबसे पहला स्टेप है कि पी क्यू ड्रॉ कर लेते हैं फोर सेंटीमीटर का। इसके बाद हमें क्यू पर सिक्सटी डिग्री का एंगल फॉर्म करना है, तो क्यू को सेंटर लेते हुए एक किसी भी लेंथ का आर्क ड्रॉ कर लेते हैं। इसी आर्क लेंथ को रखते हुए दूसरा आर्क ड्रॉ करेंगे जिससे हमें सिक्सटी डिग्री का एंगल मिल जाएगा। अब हमें रूलर लेके सिक्स सेंटीमीटर का एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ करना है जो क्यू और इस इंटरसेक्शन पॉइंट से होकर पास करता हूँ। हमें पॉइंट आर मिल जाएगा। इसके बाद हमें पॉइंट एस फाइंड आउट करना है। इसके लिए हम आर को सेंटर लेते हुए और फोर सेंटीमीटर रेडियस का एक आर्क ड्रॉ करेंगे यहाँ पर। इसके बाद पी को सेंटर लेते हुए और सिक्स सेंटीमीटर रेडियस लेते हुए दूसरा आर्क ड्रॉ करेंगे जिससे हमें पॉइंट एस मिल जाएगा। अब हमें सिंपली एस आर और एस पी को कनेक्ट कर देना है। तो यही हमारा रिक्वायर्ड Parallelogram हुआ पी क्यू आर एस, जिसमें पी क्यू की लेंथ है फोर सेंटीमीटर, क्यू आर की लेंथ है सिक्स सेंटीमीटर और measure of angle P Q R है सिक्सटी डिग्री। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। यदि अच्छा लगा हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.